क्या आपने कभी ऐसी स्नैपर के बारे में सुना है जिससे तीन किलोमेटर दूर एक तम एक्यूरेट निशाना लगाया जा सकता है ये गन कितनी ज़्यादा पाउरफुल है इसका अंदास आप इसी बात से लगा सकते है कि इसकी मैकसिमम एफेक्टिव रेंज 1500 मिटर से लेकर 3000 मिटर तक होती है और ये गन एक मिनट में लगातार 20 राउंड को फैर कर सकती है और अगर बात करें इस गन की कीमत की तो लगबग 3 लाख रुपे के आसपास होती है नमबर 9 और्जिस टी 5000 स्नैपर रैफल दोस्ते एक मल्टी परब स्नैपर रैफल है जिसकी मैकसिमम एफेक्टिव रेंज लगबग 3000 मिटर के आसपास होती है यह गन कितनी जादा पाउरफुल है इस कंदास अब इसी बात से लगा सकते है किस से निकलने वाली बुलट की स्पीड लगबग 826 मेटर पर सेकिंड के रफ़ता से ट्रैवल करती है और यह गन एक मिनट में लगबग 30 राउंड को लगातार फायर कर सकती है दोस्तों दुनिया की सबस्दा पाउरफुल एडवांस और पॉपलर गन में से एक है जिसके अंदर 300 विंचेस्टर मेगनम या फिर 338 लैपवा मेगनम बुलट का इस्तमाल किया चाता है इस गन का प्रोडक्शन बहुत जादा एक्स्ट्रीम टेंपरेचर में ओपरेशन करने के लिए बनाया गया था जिसकी मैक्सिमम फेक्टिव रेंज लगबग 30,000 मिटर तक होती है और इस गन ने साल 2009 में 2475 मिटर लंबा शॉट मार कर दुनिया का दूसरा सबसे लंबा स्नाइपर शॉट मारने का रिकॉर्ड बनाया था नमबर 7, MC Million Tech 50 स्नाइपर राइफल या फिर MK15 स्नाइपर राइफल दोस्तों दुनिया के सबस्यादा एडवांस स्नाइपर राइफल में से एक है और इस गन के उपर लगा हुआ इसकोप भी दुनिया का सबस्यादा एडवांस स्कोप है जोकि 5 माइल तक पोरा गिलियर व्यू दे सकता है इस गन की Maximum Effective Range 2 माइल तक होती है लेकिन इसको बनाने वाली कंपनी के हिसाब से इस गन की Maximum Effective Range 3,000 मेटर तक होती है दोस्तों एक American Mate Protection Snapper राइफल है जोकी Extreme से Extreme Temperature में भी Operation कर सकती है इस गन को Shitek Webmaster ने डिजाइन किया है जिसके अंदर Maximum 7 राउंड को लोट किया जा सकता है इस गन के ओपर 15 एक्सिस कोप को भी इंस्टॉल किया जा सकता है और इस गन को अलग-अलग तरह की Accessories लगाकर अपक्रेट भी किया जा सकता है और अगर बात के ने इस गन की Maximum Effective Range की तो तीन हजार मेटर तक होती है इस गन की प्राइस है 15,000 US डॉलर जोकी भारती रुपए में 11,000,000 रुपए से भी जाता है इस गन का इस्तमाल अफगानिस्तान वार और इराक वार में भी किया गया था इस गन के अंदर 0.260 रैमिंग्टन बुलट को डाला जाता है जिसकी वजह से इसकी Maximum Effective Range 2000 मिटर तक होती है लेकिन इसके अंदर 0.308 विंचेस्टन मैगनम बुलट को भी डाला जा सकता है जिसकी वजह से इसकी Maximum Effective Range 300 मिटर तक बढ़ जाती है दोस्तो इस गन का प्रोडुक्शन 1995 में शुरू हुआ था जो कि एक बोल्ट एक्शन स्नैपर रैफल है ये गन एक हैवी लोड स्नैपर रैफल है जिसका वेट लगबग 10.5 किजी तक बढ़ जाता है इस गन के अंदर 0.50 BMG बुलट का इस्तमाल किया जाता है जो कि इस गन से शूट होने के बाद 930 मिटर परसेंट की रफतार से ट्रैवल करती है इस गन की एवरेज रेंज 2000 मिटर तक होती है और अगर बात करें इसकी Maximum Effective Range की तो वो 3500 मिटर तक हो सकती है दोस्तो एक जर्मन मेड इसनैपर रैफल है जिसका प्रोड़क्शन 1992 में शुरू हुआ था एक लाइट वीड इसनैपर रैफल है जिसका वेट लगबग 5.5 केजे तक ही होता है दोस्तो एक गन कितनी जादा पाउरफुल है इसकंदास आप इसी पास से लगा सकते हैं कि इस जर्मन मेड इसनैपर रैफल है जिसका प्रोड़क्शन 1993 में शुरू हुआ था और इस गन को साल 2017 में डिसकंटीन्यू कर दिया गया दोस्तो एक गन इतनी जादा फिमस थी कि 20 सालों में ही इसकी 2 लाग से भी जादा फिरियंट को बीचा गया ये भी एक लाइट वेड इसन इंसान को भी एक ही शॉट में मार सकती थी और इसके मैक्सिमम फेक्टिव रेंज लगबग 3,000 मेटर तक ही होती थी और ये गन एक टेलिसकोपिक टी अटेचेबल इसकोप के साथ आती थी नमबर वन बैरेट M82 स्नैपर रैफल दोस्ते दुनिया की सबसादा पाउरफुल स्नैपर रैफल है और इस स्नैपर रैफल कितनी ज़्यादा टेडलिस्ट है इसकंदा साब इसी पास से लगा सकते हैं कि अपने से एक किलोमेटर धूर खड़ी हुई दीवार या फिर आर्म सेट 50 पर सेकंड की रफ़तार से ट्रैवल करती थी जिसकी मैक्सिमाम एफेक्टिव विरेंज साड़े 3000 मेटर तक होती थी और इस गन का इस्तामाल इराक वोर और अफगानिस्तान वोर में हुआ था तो चली दोस्तो आज किस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करते और ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना बोले